देश की आज़ादी के लिए लाखों लोगों ने अपना योगदान दिया था। कईयों ने फांसी के फंदे को चूमा और कई स्वतंत्रता सेनानियों ने काले पानी की जेलों में उम्र भर अमानवीय यातनाएं सही थी। अंग्रेजों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों को कैद रखने के लिए इस जेल को बनाया गया था। अंग्रेजी सरकार द्वारा इस जेल की नींव अठारह सौ तिरानवे में रखी गई थी। इस जेल में छह सौ चौरानवे कोठरियां हैं। इन कोठरियों को बनाने का उद्देश्य कैदियों के आपसी मेल जोल को रोकना था। ऑक्टोपस की तरह सात शाखाओं में फैली इस विशाल कारागार के अब केवल तीन अंश बचे हैं। कारागार की दीवारों पर वीर शहीदों के नाम लिखे हैं। यहाँ एक संग्रहालय भी है जहाँ उन अस्त्रों को देखा जा सकता है जिनसे स्वतंत्रता सेनानियों पर अत्याचार किए जाते थे। cellularjail का निर्माण अठारह सौ तिरानवे को शुरू हुआ और उन्नीस सौ छह को समाप्त हुआ। लेकिन द्वीपों को कारावास के रूप में उपयोग करने का विचार अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह या स्वतंत्रता के पहले युद्ध के बाद आया था। विशेषज्ञों की एक समिति ने दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में एक सर्वेक्षण के लिए द्वीपों का दौरा किया और जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश सरकार को एक रिपोर्ट सौंपी। सरकार ने अंडमान द्वीप को जेल के रूप में इस्तेमाल करने का फैसला किया और दो सौ कैदियों का पहला जत्था दस मार्च अठारह सौ अट्ठावन को डॉक्टर जेपी वॉकर के प्रभार के तहत द्वीप पर पहुंचा। भले ही अंग्रेज अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को कुचलने में कामयाब रहे, लेकिन वे उपनिवेशवादियों के शासन से मुक्ति के लिए जोश और जुनून को शांत नहीं कर सके। जल्द ही अधिक से अधिक विद्रोह होने लगे और स्वतंत्रता सेनानियों ने बड़ी संख्या में उनमें भाग लिया। पकड़े गए लड़ाकों को अंडमान में दंड के लिए भेजा गया था और शुरू में कैदियों को खुले बाड़ों में रखा गया था। उन्नीसवीं शताब्दी के अंत में जैसे जैसे andamannicobar द्वीप समूह में भेजे गए कैदियों की आबादी तेजी से बढ़ने लगी, अधिकारियों के लिए सख्त अनुशासन लागू करना मुश्किल हो गया। ब्रिटिश सरकार को एक उच्च सुरक्षा वाली जेल बनाने की आवश्यकता महसूस हुई जिसमें बड़ी संख्या में कैदियों को एकांत कारावास में रखा जा सके। चार्ल्स जे लायल और ए एस लेथब्रिज की अध्यक्षता में एक दो सदस्यीय समिति ने अठारह सौ नब्बे में portblair का दौरा किया और portblair के पास एक जेल के निर्माण की सिफारिश की, क्योंकि अंडमान द्वीप समूह के लिए परिवहन की सजा उद्देश्य को प्राप्त करने में विफल रही थी। cellularjail भवन का निर्माण में केवल कैदियों को निर्माण श्रमिकों के रूप में उपयोग करके इसे पूरा किया गया। cellularjail भेजे गए ज्यादातर कैदियों को अमानवीय तरीके से प्रताड़ित किया जाता था। उन्हें ऐसे काम दिए जाते थे जिन्हें समय के भीतर पूरा करना असंभव होता था और उन्हें कड़ी सजा दी जाती थी। लोहे के त्रिकोणीय फ्रेम, बार बेटर्स, क्रॉस बार बेटर्स और गर्दन की अंगूठी की बेड़ियों और पैर की लोहे की जंजीरों पर अक्सर यातना और कोड़े का सहारा लिया जाता था।
अन्य शारीरिक कठिनाइयों में बोरी की वर्दी और कोल्हू पर काम करना शामिल था और एक निष्पादन कक्ष भी था। भोजन की गुणवत्ता खराब और अस्वच्छ थी और किसी भी सेल में शौचालय की सुविधा नहीं थी। कभी कभी कैदियों को एक सप्ताह के लिए हथकड़ी लगाई जाती थी, छह महीने के लिए बेड़ियों में बांध दिया जाता था या एकांत कारावास में भेज दिया जाता था। कैदियों ने अत्याचारी जेल अधिकारियों के खिलाफ विद्रोह किया और 1932 और 1937 के बीच सामूहिक भूख हड़ताल की। अंतिम हड़ताल जुलाई 1937 में शुरू हुई और 45 दिनों तक जारी रही और mahatmagandhi और ravindernathtagore के हस्तक्षेप के बाद ही समाप्त हुई। अंत में सरकार ने बंदोबस्त को बंद करने का फैसला किया और जनवरी 1938 तक इसने cellularjail के सभी राजनीतिक कैदियों को उनके संबंधित राज्यों में वापस भेज दिया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापानी सेना ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर कब्जा कर लिया था। 29 दिसंबर 1943 को japan ने द्वीपों का कुछ राजनीतिक नियंत्रण netajisubhashchanderbose की आज़ाद हिंद सरकार को दे दिया, जिसे स्वतंत्र भारत की अनंतिम सरकार के रूप में भी जाना जाता है। उन्होंने portblair का दौरा किया और 30 दिसंबर 1943 को अंडमान के portblair में जिमखाना ग्राउंड, जिसे अब नेताजी स्टेडियम कहा जाता है, में तिरंगा झंडा फहराया। इसके बाद 1941 में भूकंप के दौरान हुए नुकसान के बाद जेल के मूल सात विंगों में से चार को ध्वस्त करना पड़ा। पूर्व अंडमान राजनीतिक कैदी के बिरादरी सर्कल ने शेष तीन विंगों को संरक्षित करने के लिए सरकार को प्रस्ताव दिया। 11 फरवरी उन्नीस को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री morarjidesai द्वारा cellularjail को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया था। उन्नीस में गोविंद बल्लभ पंत अस्पताल cellularjail के परिसर में स्थापित किया गया था और अब यह स्थानीय आबादी की सेवा करने वाले लगभग 40 डॉक्टरों वाला अस्पताल है। यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के केंद्र शासित प्रदेश प्रशासन के संरक्षण में है। आज cellularjail भारतीय स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा सामना की जाने वाली क्रूर कठिनाइयों के प्रतीक के रूप में खड़ी है। जेल परिसर के अंदर रोजाना शाम छह बजे हिंदी और शाम सवा सात बजे अंग्रेजी में कैदियों द्वारा झेली जाने वाली यातनाओं की कहानी को साउंड एंड लाइट शो में दिखाया जाता है। दोस्तों, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। कृपया हमारे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी ऐसी जानकारियां आप तक पहुंचती रहें।